हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि एक्सेल शीट का print कैसे निकाला जाता है। print निकालने के लिए पहले पेज को सेट किया जाता है कि कहीं पेज की रो या कॉलम कट तो नहीं हो रही है, इसको पहले सेट करना होता है। जब सारा पेज सेट हो जाता है तो हम print कमांड का यूज़ करते हैं। तो एक्सेल पेज को सेट कैसे किया जाता है इसको डिटेल में यहाँ पर हम सीखेंगे। तो ये हमारे पास यहाँ पे डेटा है, इस डेटा का हम यहाँ पे print निकालना चाहते हैं। तो एक्सेल में print निकालने के लिए सबसे पहले हम इसका print प्रीव्यू चेक करते हैं कि ये जो डेटा है ये डेटा सारा हमारे पेज में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इसको चेक करने के लिए हम सबसे पहले इसका print प्रीव्यू चेक करेंगे। तो print प्रीव्यू चेक करने के लिए हमारे पास दो मेथड है। एक तो हम यहाँ पे फाइल टैब पे जाएंगे। फाइल टैब पे जाने के बाद print कमांड में जाएंगे, यहाँ पे print पे क्लिक करेंगे। print कमांड पे जाने के बाद ये हमें यहाँ पे print प्रीव्यू शो करेगा। इसको फिर यहाँ पे बैक क्लिक करेंगे। एक तो ये मेथड है print प्रीव्यू को चेक करने का। दूसरा मेथड है कीबोर्ड के ज़रिए। अगर हम इसका print प्रीव्यू कीबोर्ड के ज़रिए चेक करना चाहते हैं तो हम कंट्रोल प्लस फंक्शन की F2 press करेंगे। ये देखो, ये control plus F2 function की प्रेस की, तो प्रेस करने के बाद ये हमारे पास print प्रीव्यू ये यहाँ पे आ जाएगा। तो कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज़ के ज़रिए भी हम इसका print प्रीव्यू यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके बाद एस्केप की प्रेस करेंगे। ये देखो, एस्केप की प्रेस करने पे ये शीट यहाँ पे हम आ जाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पे स्टेटस बार पे जाएंगे। ये यहाँ पे नीचे स्टेटस बार यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे ये नॉर्मल है, यहाँ पे इसके बाद है Page Layout. यहाँ पे हम सेकंड पे क्लिक करेंगे, Page Layout. Page Layout पे क्लिक करने पे क्या होगा, यहाँ पे ये पेज हमें बताएगा कि फर्स्ट पेज पे कितना डेटा आ रहा है, अगले पेज पे कितना डाटा जा रहा है। तो हम यहाँ पे Page Layout पे क्लिक करेंगे। ये देखो, क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये बता रहा है कि हमारा जो Page Layout है, ये जो फर्स्ट पेज है हमारा, इसमें इतना डेटा आ रहा है। ये जो अगला है एनुअल इनकम, ये अगले पेज पे चला गया है। तो इसको हम यहाँ पे सेट करेंगे। तो सेट करने के लिए हम क्या करेंगे, इसके बाद हम यहाँ पे Page Layout पे जाएंगे। Page Layout पे जाने के बाद Page Setup ग्रुप में जाएंगे। Page Setup ग्रुप में अब हम यहाँ पे सभी ऑप्शन को करेंगे। ये देखो, margins, orientation, size, print area, break, background, print titles, इन सभी को यहाँ पे हम करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसको यहाँ पे एडजस्ट करेंगे। तो इसको एडजस्ट हम मार्जिन के जरिए यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे हम फर्स्ट फंक्शन मार्जिन फंक्शन के मोर बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन हमारे पास आ जाएंगे।
ये जो पीछे हमने लास्ट सेटिंग की थी वो यहाँ पे आ जाएगा, लास्ट कस्टम सेटिंग, ये ऊपर सबसे ऊपर यहाँ पे दी गई है। इसके बाद यहाँ पे सेकंड है, यहाँ पे नॉर्मल, यहाँ पे क्लिक किया तो ये नॉर्मल यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद आ गया है वाइड, यहाँ पे क्लिक करेंगे प्रीव्यू है ये चेंज हो जाएगा। ये देखो वाइड में आ जाएगा, ये वाइड में आ गया, ये थोड़ा यहाँ से कट हो गया ये। इसके बाद अगला ऑप्शन जो है नैरो, यहाँ पे नैरो पे क्लिक करेंगे तो ये नैरो में थोड़ा सा ये बढ़ जाएगा, ये ये देखो बढ़ा हुआ है ये पेज। इसके बाद ये एनुअल इनकम जो है ये यहाँ पे नहीं आ रही है, फर्स्ट पेज पे नहीं आ रही है, तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे मार्जिन जो है वो यहाँ पे कस्टम मार्जिन यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कस्टम मार्जिन पे क्लिक करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। इसमें टॉप में दिया गया है 1.9, ये दिया गया है, इसी को हम टॉप में रखेंगे। इसके बाद हेडर है यहाँ पे 0.8, इसी को यहाँ पे रखेंगे। इसके बाद लेफ्ट साइड इसको हम यहाँ पे जीरो कर देंगे। ये देखो 0.6 है, यहाँ पे हम इसको जीरो कर देंगे, ये जीरो किया। इसके बाद राइट हैंड साइड इसको भी हम यहाँ पे जीरो कर देंगे। यहाँ पे है 0.6, तो यहाँ पे हम इसको जीरो करेंगे। ये देखो जीरो किया। जीरो करने के बाद इसके बाद है बॉटम, तो बॉटम हम यही रखेंगे 1.9 और फुटर इसको भी हम यही रखेंगे 0.8। ये रखने के बाद हम क्या करेंगे, इसको ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो, ये जो पेज की सेटिंग थी, ये जो एक कॉलम आगे चला गया था अगले पेज पे, ये एक ही पेज में यहाँ पे आ गया है। तो अब हम इसका print प्रीव्यू चेक करेंगे कि ये एक ही पेज में आ रहा है सारा कि नहीं आ रहा है। तो हम कंट्रोल प्लस एफ टू प्रेस करेंगे। ये देखो print प्रीव्यू में ये एक ही पेज में सारे कॉलम आ रहे हैं। ये देखो एनुअल इनकम ये भी इसी पेज में सेट होके आ गया। तो जब हम print निकालेंगे तो ये सारे कॉलम एक ही पेज में यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद हम एस्केप की प्रेस करेंगे। ये देखो इसके बाद यहाँ पे पेज पे आ गए। एक तो ये मेथड है पेज को सेटिंग करने का, मार्जिन के जरिए हम पेज की सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद फिर हम इसको नॉर्मल सेटिंग इसकी करेंगे। यहाँ पे नॉर्मल इसको रखा, ये फिर आगे चला गया। इसके बाद सेकंड फंक्शन है पेज ओरिएंटेशन, यहाँ पे जाएंगे। पेज ओरिएंटेशन में हम ये डिसाइड करते हैं कि हमारा पेज लैंडस्केप होना चाहिए या पोर्ट्रेट। लैंडस्केप में पेज हॉरिजॉन्टल होता है, और पोर्ट्रेट में पेज वर्टिकल होता है। तो इसको यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद ये फर्स्ट पे क्लिक करेंगे, पोर्ट्रेट यहाँ पे क्लिक किया तो पोर्ट्रेट पे क्लिक करने के बाद जब हम इसका प्रीव्यू चेक करेंगे, कंट्रोल एफ टू की प्रेस की और ये प्रीव्यू, तो ये प्रीव्यू जो है ये यहाँ पे पोर्ट्रेट शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे एस्केप की प्रेस की, इसके बाद सेकंड ऑप्शन इसको लेंगे लैंडस्केप। जब हम इसको लैंडस्केप लेंगे तो ये विड्थ वाइज यहाँ पे बढ़ जाएगा, तो ये जो एक कॉलम यहाँ पे रह गया है ये कॉलम यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे सेकंड पे हमने क्लिक किया लैंडस्केप, लैंडस्केप पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो एनुअल इनकम था ये यहाँ पे एक ही पेज में यहाँ पे एडजस्ट हो गया। और जब हम इसका print प्रीव्यू चेक करेंगे तो ये सारा एक ही पेज में आ जाएगा। ये देखो कंट्रोल एफ टू, तो लैंडस्केप लेने के बाद ये देखो हमारे पास जितने भी कॉलम थे ये एक ही पेज में यहाँ पे सेट हो गए। तो पेज ओरिएंटेशन के जरिए भी हम पेज की सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद एस्केप की प्रेस करेंगे। इसके बाद अगला जो फंक्शन है वो है साइज़ फंक्शन। साइज़ फंक्शन के जरिए हम अपने डॉक्यूमेंट का पेपर साइज़ यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं कि हमने कौन सा पेपर साइज़ यहाँ पे लेना है। इसको करने के लिए हम यहाँ पे print प्रीव्यू इसको चेक करेंगे, कंट्रोल एफ टू प्रेस किया। इसके बाद हम यहाँ पे यहाँ से भी ये पेपर साइज़ चूज़ कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पे क्लिक करेंगे मोर बटन पे और ये जितने भी हैं ये पेपर साइज़ है यहाँ पे। तो अब कौन सा साइज़ चाहिए, जैसे देखो ये प्रीव्यू यहाँ पे शो करेगा, लेटर चाहिए तो ये लेटर में है। इसके बाद फिर यहाँ पे जाएंगे मोर बटन पे, आगे टैबलॉइड इसमें चाहिए तो ये देखो इसमें आ रहा है ये प्रीव्यू, इतना आएगा ये पेज में। इसके बाद अगला ऑप्शन लेंगे तो आ गया है लीगल, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये लीगल में इतना शो करेगा ये। इसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्टेटमेंट पे क्लिक करेंगे तो ये ऐसा दिखाई देगा, इतना आएगा ये पेज में। इसके बाद अगला ऑप्शन हम लेंगे एग्जीक्यूटिव, यहाँ पे लिया तो ये इतना आएगा पेज में। इसके बाद आगे हम क्लिक करेंगे ए थ्री, तो ए थ्री में ये, ये ए थ्री आ गया यहाँ पे पेज में। इसके बाद ये सभी यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन जो नॉर्मली हम यहाँ पे यूज़ करते हैं वो ए फोर साइज़ यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको ए फोर ही रखेंगे यहाँ पे। ये देखो ए फोर यहाँ पे रखा तो ये जो आएगा ये ए फोर यहाँ पे आएगा। तो ये ए फोर साइज़ जब हम इसका print निकालेंगे तो इतना print इसका निकल के आएगा। तो ये सभी पेपर साइज़ है, जो भी हमें यहाँ पे पेपर साइज़ चाहिए वो हम यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं।
इसके बाद हम यहाँ पे एस्केप की प्रेस करेंगे। इसके बाद अगला जो फंक्शन है वो print एरिया का है। अगर हम चाहते हैं कि ये जो एक्सेल शीट है इस सारी शीट का यहाँ पे print ना निकले, तो हम जितने एरिया को सिलेक्ट करें उतने ही एरिया का print निकले, तो हम उतने एरिया को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो ऊपर से लेके हमने यहाँ पे फाइव रो तक इसको सिलेक्ट किया। ये सिलेक्ट करने के बाद अब हम ये चाहते हैं कि इतने ही एरिया का print निकले, तो हम इसको फिर यहाँ पे print एरिया पे जाएंगे, इसके मोर बटन पे क्लिक करेंगे और सेट print एरिया यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब ये जो print निकलेगा इतने ही एरिया का print निकलेगा ये, तो इसको चेक करने के लिए हम इसका print प्रीव्यू चेक करेंगे। कंट्रोल एफ टू प्रेस करने के बाद ये देखो print प्रीव्यू में ये यहाँ पे शो कर रहा है कि ये जो print निकलेगा इतने ही एरिया का यहाँ पे print निकलेगा। तो ये देखो ये फाइव रो तक यहाँ पे आया हुआ है। तो इस तरह से हम print एरिया को सिलेक्ट करके उतने ही एरिया का हम यहाँ पे print निकाल सकते हैं। इसके बाद एस्केप की प्रेस करेंगे। अगर ये print एरिया हमने हटाना है तो हम फिर यहाँ पे जाएंगे print एरिया, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लियर print एरिया यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जब हम इसका प्रीव्यू चेक करेंगे तो print प्रीव्यू चेक करने के बाद ये देखो कंट्रोल एफ टू प्रेस किया तो ये सारा यहाँ पे आ जाएगा। ये जो print एरिया हमने सेट किया था वो यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद एस्केप की प्रेस की। इसके बाद है आ गया है ब्रेक। ब्रेक का मतलब ये होता है जैसे सपोज करो हम ये यहाँ से ब्रेक देने जाते हैं, ये हमारी सिक्स रो है, यहाँ से ब्रेक देने जाते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, एक ब्रेक यहाँ से हो जाएगी। ये देखो यहाँ से ब्रेक चाहिए, एक ये पेज बने और इसके बाद ये अगला पेज बने, तो हम यहाँ पे ब्रेक फंक्शन यहाँ पे क्लिक करेंगे और इंसर्ट पेज ब्रेक यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे हमने सिक्स ये जो रो है यहाँ से ब्रेक दी थी, जो फर्स्ट पेज है ये यहाँ तक आएगा और सेकंड पेज ये यहाँ से आएगा। इसके बाद फिर यहाँ पे ब्रेक देनी है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे इलेवन पे यहाँ पे ब्रेक देनी है रो पे, तो हम यहाँ पे इलेवन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ब्रेक पे जाएंगे, इंसर्ट पेज ब्रेक यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो हमने दो जगह यहाँ पे ब्रेक दी थी, एक ब्रेक यहाँ पे सिक्स रो से दी थी तो ये फाइव रो ऊपर आ गई है। इसके बाद अगला पेज हम चेक करेंगे तो ये अगले पेज पे जाएंगे, ये देखो ये अगला पेज आ गया, यहाँ से सिक्स रो से स्टार्ट हुआ ये। इसके बाद इलेवन से ब्रेक दी थी, इसके बाद आगे जाएंगे हम, ये देखो अगले पेज पे गए, इलेवन से यहाँ पे ब्रेक दी थी।
तो इस प्रकार हम इसको पेज ब्रेक यहाँ पे दे सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये पेज ब्रेक यहाँ से हट जाए, पेज ब्रेक के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और रीसेट ऑल पेज ब्रेक्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये सारी पेज ब्रेक यहाँ पे हट जाएगी। इसके बाद अगला जो फंक्शन है वो है बैकग्राउंड फंक्शन। ये एक्सेल का डेटा हमने तैयार किया है। अगर हम चाहते हैं कि इस डेटा के बैकग्राउंड में कोई पिक्चर या कोई लोगो यहाँ पे हम सेट करें तो इसको हम यहाँ पे इजीली सेट कर सकते हैं। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे। बैकग्राउंड पे क्लिक करने के बाद इंसर्ट पिक्चर डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसमें हमारे पास यहाँ पे तीन ऑप्शन आ जाएंगे। फ्रॉम ए फाइल, अगर हमने यहाँ पे अपने कंप्यूटर में कुछ रखा हुआ है वहाँ से भी हम इसकी बैकग्राउंड यहाँ पे सेट कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे इंटरनेट से सर्च करके उसकी बैकग्राउंड यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। अगर वन ड्राइव से कोई बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं तो उससे भी हम यहाँ पे बैकग्राउंड लगा सकते हैं। लेकिन हमने अपने कंप्यूटर में पिक्चर रखी हुई है, उन्हीं को हम यहाँ पे लगाएंगे। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रॉम ए फाइल, यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद और सपोज करो ये फर्स्ट वाली ये जो है बैकग्राउंड में पिक्चर हम यहाँ पे लगाना चाहते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करेंगे। ये देखो इंसर्ट पे क्लिक किया। इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो, तो ये देखो जो हमने पिक्चर यहाँ पे चूज़ की वो पिक्चर यहाँ पे बैकग्राउंड में सेट हो गई है। इसके बाद अगर हम ये पिक्चर को हटाना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे डिलीट बैकग्राउंड पे जाएंगे तो ये जो भी पिक्चर हमने यहाँ पे डेटा पे सेट की हुई है वो यहाँ से चली जाएगी। ये देखो डिलीट बैकग्राउंड यहाँ पे क्लिक किया तो ये जो पिक्चर हमने यहाँ पे लगाई हुई है ये यहाँ से चली जाएगी। इसके बाद है print टाइटल फंक्शन। तो print टाइटल फंक्शन ये होता क्या है, अगर हमने अपनी वर्कबुक को कुछ हेडिंग दिया है और वही हेडिंग हम हर पेज में दिखाना चाहते हैं तो हम print टाइटल्स का यूज़ करते हैं। print टाइटल्स के द्वारा हम किसी भी रो या कॉलम को हर पेज में दिखा सकते हैं। तो इसको हम यहाँ पे करेंगे, जैसे इसका प्रीव्यू चेक करेंगे तो प्रीव्यू चेक करने के बाद ये देखो फर्स्ट पेज में ये आ रहा है हेडिंग, जैसे रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट, ये serial number, roll number, name, category, date of birth, admission date, annual income, ये सारी जो हेडिंग है ये फर्स्ट पेज में ही दिखाई देगी, बाकी पेजों में ये दिखाई नहीं देगी। तो इसको पहले हम प्रीव्यू चेक करेंगे, कंट्रोल एफ टू प्रेस किया, ये देखो हमारा ये फर्स्ट पेज है।
यहाँ पे ये हेडिंग दिखाई दे रही है रिकॉर्ड्स ऑफ स्टूडेंट, और ये serial number, row number, name, category, date of birth, admission date और एनुअल इनकम। ये फर्स्ट पेज है। सेकंड पेज में ये हेडिंग नहीं आएगी। ये देखो सेकंड, ये, ये नीचे सेकंड पेज पे क्लिक किया, ये सेकंड पेज है, यहाँ पे ये हेडिंग नहीं आई। अगले पेज पे क्लिक करेंगे, ये अगले में भी नहीं है, इससे अगला पेज इसमें भी नहीं है। तो हम क्या करना चाहते हैं, हर एक पेज में ये हेडिंग लगाना चाहते हैं। तो इसको कैसे करेंगे, एस्केप की प्रेस करेंगे, ये प्रेस की, प्रेस करने के बाद फिर हम यहाँ पे print टाइटल्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। print टाइटल्स डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे दिया गया है row to repeat at top. Top में कौन सी रो हम रिपीट करना चाहते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद उस रो को सिलेक्ट करेंगे। सपोज करो हमें एक ही रो ये चाहिए, रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट, ये सभी पेजेस में आए, तो यहाँ पे हमने क्लिक किया, ये रो यहाँ पे सिलेक्ट हो गई। सिलेक्ट होने के बाद ये देखो ये रेंज यहाँ पे आ गई। आने के बाद हम क्या करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद जब हम इसका प्रीव्यू चेक करेंगे, ये देखो कंट्रोल एफ टू, ये प्रीव्यू चेक किया, ये फर्स्ट पेज में इसमें भी ये फर्स्ट रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट आ रहा है। अब सेकंड पेज को ओपन करेंगे, उसमें भी ये रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट ये आएगा। ये देखो सेकंड पेज नीचे यहाँ पे क्लिक किया, नेक्स्ट पेज, ये नेक्स्ट पेज, ये देखो रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट इसमें भी आ रहा है। अगले थर्ड पेज पे जाएंगे, ये देखो थर्ड पेज इसमें भी आ रहा है। अगले पे जाएंगे इसमें भी आ रहा है, अगले पे जाएंगे इसमें भी आ रहा है। तो जितने भी हमारे पास पेजेस हैं सभी पेजेस में ये हेडिंग आएगी। अब हम ये फर्स्ट पेज पे जाएंगे यहाँ पे, इसके बाद ये रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट यही सभी पेजेस में आ रहा है। अगर हम ये चाहते हैं कि सभी पेजेस में ये दो रो आए, रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट ये भी आए और ये जो नीचे दी गई है serial number, row number, name, category, date of birth, admission date, annual income, ये भी दो रो ये सभी पेजेस में आए। ये देखो अगले पेज में ये नहीं आ रही है, केवल रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट आ रहा है। तो ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए हम एस्केप की प्रेस करेंगे। अब एस्केप की प्रेस करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे print टाइटल्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसको यहाँ पे इसको डिलीट किया। डिलीट करने के बाद अब हम ये दो रो को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया हुआ है, ये एक रो और इसके बाद ये ड्रैग करके ये दोनों रो हमने सेलेक्ट की। सेलेक्ट करने के बाद हम इसको ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद अब क्या होगा, हर एक पेज में ये दो रो आ जाएंगी, रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट और ये नीचे जो हमने यहाँ पे हेडिंग दी हुई है ये रो भी हर एक पेज में यहाँ पे रिपीट होगी। तो इसको चेक करने के लिए हम यहाँ पे कंट्रोल एफ टू प्रेस करेंगे।
ये इसका print प्रीव्यू यहाँ पे ओपन हो गया। अब ये फर्स्ट पेज है, यहाँ पे ये शो कर रहा है। सेकंड में हम क्लिक करेंगे, ये देखो नीचे सेकंड पेज पे क्लिक किया तो ये सेकंड पेज ओपन हो गया। तो सेकंड पेज में ये फर्स्ट रो, ये रिकॉर्ड ऑफ स्टूडेंट ये भी आ रहा है और ये हेडिंग जो है सीरियल नंबर, रो नंबर, ये भी यहाँ पे शो हो रही है। अब थर्ड पेज इसको ओपन करेंगे, ये थर्ड पेज में भी आ रहा है, ये देखो दोनों रोज़ ये शो कर रही हैं हेडिंग की। अब ये अगला पेज, ये अगले पेज में भी आ रही हैं दोनों रोज़। तो इस तरह से हम हर एक पेज में हेडिंग को लगा सकते हैं। इसके बाद एस्केप की प्रेस करेंगे। इसके बाद अगर हम दूसरे पेजेस से ये हेडिंग हटाना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे print टाइटल्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद row to repeat at top यहाँ पे इसको डिलीट कर देंगे। ये देखो यहाँ पे इसको डिलीट किया। डिलीट करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद जब हम इसका print प्रीव्यू चेक करेंगे, ये देखो print प्रीव्यू इसका चेक किया तो चेक करने के बाद ये फर्स्ट पेज है, सेकंड पेज में ये हेडिंग नहीं आएगी। ये देखो सेकंड पेज है, यहाँ पे हेडिंग हट गई। इसके बाद अगला पेज है, यहाँ से भी ये हेडिंग हट गई। तो इस तरह से हम पेज की हेडिंग को हटा भी सकते हैं। इसके बाद एस्केप की प्रेस करेंगे। इसके बाद अगला है, जैसे ये जो कॉलम की हेडिंग है, जैसे ए बी सी डी, ये कॉलम की हेडिंग जैसे यहाँ पे बनी हुई है, ये भी हर एक पेज में आए। और ये जो रो की हेडिंग है, जैसे वन टू थ्री फोर, ये रो की हेडिंग है, ये भी हर एक पेज में आए। तो इसको कैसे करेंगे? इसको करने के लिए हम यहाँ पे print टाइटल्स यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आएंगे रो एंड कॉलम हेडिंग, यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद यहाँ पे इसको ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद जब हम इसका print प्रीव्यू चेक करेंगे, कंट्रोल एफ टू प्रेस किया, ये देखो फर्स्ट पेज है, ये फर्स्ट पेज में ये कॉलम की हेडिंग यहाँ पे आ रही है, ये देखो ए बी सी डी, ये कॉलम आ रहे हैं यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे ये हेडिंग आ रही है रोज़ की, वन टू थ्री, ये देखो रोज़ की यहाँ पे हेडिंग आ रही है। ये फर्स्ट पेज है। सेकंड पेज को ओपन करेंगे तो उसमें भी ये बनी होगी, ये देखो यहाँ पे सेकंड पेज को ओपन किया तो ये देखो ये कॉलम की हेडिंग यहाँ पे आ गई सेकंड पेज में और ये रोज़ की हेडिंग यहाँ पे आ गई। इसके बाद थर्ड पेज पे क्लिक करेंगे, ये देखो थर्ड पेज में भी ये कॉलम की हेडिंग आ रही है और ये रोज़ की हेडिंग आ रही है। तो इस तरह से हम कॉलम और रोज़ की हेडिंग को हर एक पेज में सेट कर सकते हैं। इसके बाद एस्केप की प्रेस की। इसके बाद ये जो सेटिंग यहाँ पे हमने की हुई है, यहाँ पे लैंडस्केप पे इसको रखा हुआ है, इसको हम यहाँ पे ओरिएंटेशन पे जाएंगे और इसको पोर्ट्रेट रखेंगे।
तो पोर्ट्रेट करने पे ये देखो, ये जो कॉलम है ये अगले पेज में चला जाएगा। तो अगर इसकी सेटिंग जो है हमने इन फंक्शन के ज़रिए नहीं करनी है तो हम यहाँ पे ये जो एरो बटन है यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो एरो बटन पे क्लिक करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे दिया गया है स्केलिंग। स्केलिंग में यहाँ पे दिया गया है एडजस्ट टू, यहाँ पे है हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पे हम परसेंटेज कम करके इस कॉलम को एक ही पेज में सेट कर सकते हैं। तो इसको हम यहाँ पे कम करेंगे। ये देखो हंड्रेड परसेंट है, यहाँ पे हम इसको एटी फाइव परसेंट रखेंगे। ये एटी फाइव परसेंट यहाँ पे आ गया। आने के बाद हम क्या करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ओके पे क्लिक किया तो ये देखो एक जो कॉलम था जो कि अगले पेज पे चला गया था वो कॉलम जो है एक ही पेज में यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से हम पेज को यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद ये जो हमारा डेटा है ये चार पेजेस में बना हुआ है। अगर हम इस डेटा को एक ही पेज में करना चाहते हैं, इसको करने के लिए हम यहाँ पे Page Setup पे जाएंगे और यहाँ पे एरो बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसके बाद स्केलिंग में जाएंगे और इसके बाद रेडियो बटन ये सेकंड को यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिट टू यहाँ पे वन भरेंगे कि एक ही पेज में ये फिट हो जाए। यहाँ भी हम वन भरेंगे, वाइड बाय वन, और इसके बाद हम ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, ये जितना भी डेटा होगा चार पेजेस का ये एक ही पेज में सेट हो जाएगा। ये देखो ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद जब हम इसका print प्रीव्यू चेक करेंगे तो ये इसके चार पेजेस नहीं आएंगे, इसका एक ही पेज बन जाएगा। ये देखो स्टेटस बार में ये बता रहा है पेजेस वन ऑफ वन कि इसके पहले चार पेजेस थे, अब एक ही पेज यहाँ पे आ गया है बन के। तो इसका हम print प्रीव्यू चेक करेंगे। कंट्रोल एफ टू प्रेस किया तो ये देखो ये जितना भी डेटा था ये एक ही पेज में सेट होके आ गया। तो इस तरह से अगर हम एक्सेल के डेटा को एक ही पेज में सेट करना चाहते हैं तो ये काम भी हम यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एस्केप की प्रेस करेंगे, ये एस्केप की प्रेस की। इसके बाद अगर इसको हटाना चाहते हैं इसके फिर हम फोर पेजेस यहाँ पे बनाना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे Page Setup पे जाएंगे और यहाँ पे एरो बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एडजस्ट टू यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसको यहाँ पे 85 रखेंगे। 85 किया। 85 करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो स्टेटस बार में पेजेस वन ऑफ फोर यहाँ पे चार पेजेस बन गए हैं। ये तो पेज की सेटिंग हो गई। अगर हम इसका print निकालना चाहते हैं तो print निकालने के लिए हम फाइल टैब पे जाएंगे। फाइल टैब पे जाने के बाद यहाँ पे print कमांड पे क्लिक करेंगे। print कमांड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ही दिया गया print, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसका print यहाँ पे निकल जाएगा।
कितनी कॉपीज चाहिए, अगर हमें टू कॉपीज़ चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे टू कॉपीज़, या थ्री चाहिए तो थ्री पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे नीचे दिया गया है प्रिंटर, जो हमने प्रिंटर इंस्टॉल किया हुआ है उसको हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे print कमांड देंगे तो उसमें ये print यहाँ पे निकल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे सेटिंग दिया गया है जैसे print active sheet. Active sheet का मतलब होता है जहाँ पे हमने जो शीट ओपन की हुई है, जहाँ पे हमारा कर्सर है वो हमारी एक्टिव शीट है, वो print निकालनी है तो हम print एक्टिव शीट यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है print इंटायर वर्कबुक। अगर हमें सारी वर्कबुक print करनी है, जितनी भी वर्कबुक होगी ये सारी print हो जाएगी। इसके बाद अगला जो ऑप्शन है print सिलेक्शन। इससे क्या होगा, जैसे हमने पीछे किया, जैसे जितने एरिया को सिलेक्ट करेंगे उतने ही एरिया का यहाँ पे print निकलेगा। इसके बाद आ गया है पेजेस। तो पेजेस में यहाँ पे दिया गया है जैसे वन, एक से लेके हमारे पास यहाँ पे फोर पेजेस है। अगर हम चाहते हैं कि एक से लेके यहाँ पे थ्री पेजेस तक ये print आए तो हम यहाँ पे वन भरेंगे और यहाँ पे थ्री भरेंगे, ये देखो थ्री। तो इससे क्या होगा, ये जो print निकलेगा एक पेज से लेके तीन पेजेस तक यहाँ तक print निकलेगा और ये जो हमारा फोर्थ पेज है यहाँ पे print उसका नहीं निकलेगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे print कमांड का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद एस्केप की प्रेस करेंगे। अगर हम print कमांड को कीबोर्ड के ज़रिए करना चाहते हैं तो हम कंट्रोल प्लस पी प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल प्लस पी प्रेस किया तो कंट्रोल प्लस पी प्रेस करने पे डायरेक्ट हम यहाँ पे print पे क्लिक करके इसका print निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने Page Layout टैब के Page Setup ग्रुप के बारे में डिटेल में बताया। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।